दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी खबर की जो इलोन मस्क और उनकी कमपणी नियूरा लिंग के बारे में है तो चलिए शुरू करते हैं अभी हाली में वाशिंग्टन पोश्ट ने रिपोर्ट की है कि इलोन मस्क की कमपणी नियूरा लिंग को अपने ब्रेन कम्प्यूटर इंटरफेस के लिए एफ़ ये की मंजूरी मिल गई है ये बहुत ही बड़ी खबर है क्योंकि अब नियूरा लिंग इस तकनीक को आगे बढ़ा सकती है और हमारी मानसिक सेहत के लिए नई संभावनाएं खोल सकती है तब से हम नियूरा लिंग के बारे में बाते कर रहे हैं चलिए अब जान लेते हैं कि आखर नियूरा लिंग क्या है नियूरा लिंग एक नियूरो तकनीकी कमपणी है जिसका मकसद है कि मनिश्यों के ब्रेन को कंपीटर से जोड़ना इसके द्वारा हम एक नए यूग की शिरुवात करते हैं जहां हुमन के ब्रेन को कॉन्वर्जेशन करना भी मुम्किन हो सकता है और अगर आप साइकोलोजिकल कॉन्वर्जेशन के बारे में ज्यादा जानना चाते हैं तो आई बटन पर आई वी वीडियो को जरूर देख लेजिए लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत से लोग चिंतित ह है क्या नियूरोलिंक इंजिनिरिंग मनुष्य के लिए खत्रा हो सकती है हम जानते हैं कि एक ब्रेंड कंप्यूटर इंटरफेस के लिए सर्जरी की जरूरत होगी जो इनसान के शरीर में चीज़ों को इंजेक्ट करेगा इस प्रसेस को सिक्यूर बनाने के लिए नियूरा कमपनी बहुत सारे कटनाईयों का सामने कर रही है और वे अब FDA की मनजूरी प्राप्ट कर चेकी है और वाके में ये एक प्रशन सा लायक बात है अब एक मैतपूर्ण सवाल उड़ता है क्या नियूरा लिंक फीचर में मनुश्यों के लिए खत्रा हो सकती है इसका जवाब देने से पहले हमें ध्यान देना चाहिए कि नियूरा लिंक एक अभी नव तकनीक है जिसे सरजरी के माध्यम से लगाया जाता है हाइस्ट लेवल की सिक्योरिटी और नॉर्म्स का पालन करने से इसका खत्रा कम किया जा सकता है हाला कि नियूरा लिंक के स्तमाल से जुड़ी जिम्मेदारियों को ध्यान में रखना भी मैतपूर्ण है सबसे पहले नियूरा लिंक के उपयोग की confidentiality को सुनश्चित की जानी चाहिए इसके लिए highest level की data security को priority होनी चाहिए दूसरा नियूरा लिंक का समय समय पर evaluation और updates किया जाना चाहिए ताकि इसके उपयोग से होने वाले risk का पता चल सके साथ ही हमें यह भी समझना चाहिए कि नियूरा लिंक इंजिनिरिंग के विकास से हमें कई potential benefits मिल सकते हैं जैसे कि मानसिक सेहत के लिए नई उपचार तकनीक यानि disability में सुधार और तकनीकी समवाद में प्रिद्धी अब तक नियूरा लिंक को FDA की मंजूरी मिलना एक मैतपूर्ण कदम है जो आगे के विकास के लिए मैतपूर्ण है हलाकि हमें सुनश्चित करना होगा कि सुरक्षा और confidentiality को priority मिले potential खत्रों को पैचानने के लिए नवीनतम और effective evaluation करें हमें special group से समझना चाहिए कि नियूरा लिंक एक प्रगती शील तकनीक है जो मानवे विकास में एक मैतपूर्ण योगदान कर सकती है धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखिने के लिए अगर आपके पास कोई सवाल है तो कृपिया कर नीचे comment box में पूछें हम जल्दी फिर मिलेंगे अगर आपको ये वीडियो जरा से भी पसंद आई हो तो कृपिया कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें